नमस्कार आप देख रहें इंडिया पाउर नियो जुर्म का परदा फास इस वक्त की खबर आजम गड़ जनपत से आ रही है दो बारए 2020 को श्री पन्यलाल पुत्र मनिराम निवासी चिल्ली रामपूर थाना सरफतहा जिला जौनपूर ने थाना स्थानी पर सिकायत दर्जकराई की मेरी बेटी रेखा की साधी गुड़ु पुत्र फूल चंदनिवासी ग्राम उलली थाना सराय ख्वाजा जिला मेरी पुत्री वह दामाद गुड्डू के बीच भीगत आठ महीने से रिष्टे ठीक नहीं चल लए थे पुलिस अधिचक सुधिर कुमार सिंग द्वारा अपरा अधिनामी आभियुक्तों की गिरप्तारी अभियान के द्रिष्टिगत अपर पुलिस अधिचक नगर श्री प पद्मा अपराद संक्या दो सो सता तरा अबलिग दोजार बीस दार आइक सो सहताली सिक्सवड़ताली सित्सों चास तीन सो दो से संबंदित अभियुक्त गड़ गुड्डू पुत्र फूल चंद ब्रिजेश पुत्र फूल चंद निवासीगड उडली थाना सराय पर परदेशी मोड से गिरपतार किया मौके पर तलासी से अभियुक्त हरेंद्र उर्फ भूपेंद्र पुत्र गनेश साकीन अमदई थाना जहाना गज के पासे एक अदद पिश्टल बतिस बोर कंट्री मेड तथा एक खोखा कार्तूस बरामद हुआ बरामदगी के आधार पर मकदमा अपराद संख्याद 277 अबलीग दौजर बीस में धारा तीन बटे 25 बटे 27 आर्म्स एक के तहत अभियुक्त गड़ों का चालान अपराद संख्याद 277 अबलीग दौजर बीस धारा 247, 648, 144, 302 वा तीन बटे 25 बटे 27 आर्म्स एक्ट के अंतरगत चालान माने नियाला को किया गया देखां आजमगर से बिरेंदर कुमार सोरोज की खास रिपोर्ट जहना गजमें एक मड़र का मुगदमा कायम था और उसमें यारोप लागया था कि उसके पती ने अन्ने लोगों के साथ मिलकर लड़की के खतिया कर दिया है इस समझ में पांच लोगों खिलाब नाबजद मुगदमा हो था तक पांचों के पांचों अबिर गुरतार हो गए ह और आज जेल जा रहे हैं इस तरह इस मुगदमें कारवाई पून होगे पेशना पून करके उसमें चाट शीगर पेशिती है आज रहा है और उस वहां पर बाकी लोगों के साथ मिलके इसने हाथ अब रहा है